Hi guys and welcome to soniiworld. तो फ्रेंड आज मैं आपके लिए लाई हूँ कुछ ऐसे hair removal hacks जो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएंगे। फ्रेंड हम सभी को अपने सर पे बाल पसंद है, बट अपनी बॉडी पे तो बाल बिल्कुल भी पसंद नहीं है। चाहे हमारे फेस पे हो, हमारे अंडर आर्म्स पे हो या हमारी पूरी बॉडी पे हो, हमें बाल पसंद नहीं है और हम बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं अपने facial hair से, unwantedhair से, bodyhair से। तो मैं आज आपके लिए लाई हूँ कुछ hair removal hacks जो आपको पसंद आएंगे। फ्रेंड वैसे तो बहुत ही ज़्यादा मेथड अवेलेबल हैं, जैसे कि वैक्सिंग, थ्रेडिंग और Razor है मार्केट में, क्रीम्स आती है hair removal, और उसको हम कैसे यूज़ कर सकते हैं, कौन सी बॉडी पार्ट के लिए कौन सी चीज़ सबसे ज़्यादा अच्छी है। और साथ ही साथ मैं आपको बताऊंगी उपटन्स जो कि आप अपने अनचाहे बालों से हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं, बट वो धीरे धीरे काम करता है, तो you have to be regular. तो आज हम बात करेंगे hair removal hacks की। सो जल्दी से स्टार्ट करते हैं, ये कौन से hacks हैं जिससे कि हम अपने पूरी बॉडी के और चेहरे के अनचाहे बालों को हटा सकते हैं। So let's get started.
Friend hair removal cream आप अपनी skin type के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। सेंसिटिव स्किन के लिए भी आती है, ऑयली स्किन के लिए भी आती है और ड्राई स्किन के लिए भी आती है। आपको अपने बालों की डायरेक्शन में इसे लगाना है पाँच मिनट तक, फिर स्पैचुला से रिमूव कर दें। उसके बाद आप आइस ट्रीटमेंट ज़रूर लें ताकि हमारी स्किन के पोर्स बंद हो जाएं। फ्रेंड हमें चाहिए होगा WOMEN'S RAZOR, ये आसानी से मार्केट में मिल जाता है। हमें चाहिए होगा shaving gel. Shaving gel नहीं है तो hair conditioner use कर सकते हैं या एलोवेरा जेल भी यूज़ कर सकते हैं या कोई भी मॉइस्चराइजिंग क्रीम यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैं अंडर आर्म्स के हेयर रिमूव करने के लिए Razor यूज़ करूँगी। जहाँ पे आपके बालों का डायरेक्शन है उसी के अपोजिट साइड में आपको Razor मारना है ताकि आपके बाल अच्छे से रिमूव हो जाए। फिर उसके बाद आप आइस से पोर्स बंद कर दें और कोई भी मॉइस्चराइजिंग क्रीम लगा दें और, और उसके बाद आप Razor को पानी से वॉश कर दें। नेक्स्ट मेथड है hair removal clipper. ये स्पेशली हमारे facial hair को रिमूव करने के लिए होता है, लाइक अपर लिप्स, साइड्स और आईब्रो। यहाँ पे मैं अपने साइड के हेयर रिमूव करूँगी। ये काफ़ी अच्छा मेथड है अपने facial hair को रिमूव करने का और इसमें किसी भी तरीके का पेन या एलर्जी या रेडनेस नहीं होती। नेक्स्ट मेथड है ट्वीज़र। ट्वीज़र लगाने से पहले आप अच्छे से आइस रब कर लें ताकि स्किन सॉफ्ट हो जाए। उसके बाद ट्वीज़र से अपने आईब्रो के हेयर को रिमूव कर दें और उसके बाद आप कोई भी टोनर, एस्ट्रिंजेंट या मॉइस्चराइजिंग क्रीम लगाना ना भूलें। एपिलेटर जो कि मार्केट में इजीली अवेलेबल होता है और ये तरह, एक तरह से लेज़र की तरह काम करता है। इसमें भी किसी तरीके का पेन नहीं होता। इससे आप अपने बिकनी एरिया के हेयर रिमूव कर सकते हैं, साथ ही साथ facial hair के हेयर्स को भी रिमूव कर सकते हैं। इसके बाद आप टोनर से, एस्ट्रिंजेंट से या रोज़ वाटर से अच्छे से पोर्स को बंद कर दें और कोई भी मॉइस्चराइजिंग क्रीम लगा लें।
यहाँ पे मैं बात कर रही हूँ कोल्ड वैक्स की। यहाँ पे मैं हेयर रिमूवर स्ट्रिप ले लूँगी और उसको कट कर दूँगी क्योंकि मैं अपने फेस पे यूज़ करूँगी। यहाँ पे जो मैं वैक्स है देख सकते हैं ठंडी है बिल्कुल, मैं अपने हाथ से ही इसे रब कर रही हूँ। जैसे वीट की आती है, स्ट्रिप्स आते हैं, ये वैसे ही काम करता है। तो मैंने यहाँ पे वैक्स को गर्म नहीं किया है, फिंगर से ही स्प्रेड किया है और फिर स्ट्रिप से मैं इसे अच्छे से रिमूव कर दूँगी। आप देख सकते हैं मेरे हेयर रिमूव हो गए हैं। उसके बाद आप आइस ज़रूर लगाएं ताकि आपके स्किन के पोर्स बंद हो जाएं। फ्रेंड, यहाँ पे हम हॉट वैक्स की बात कर रहे हैं। हॉट वैक्स हमारे लेग्स के लिए और हैंड्स के लिए बहुत अच्छा होता है। ये मैंने माइक्रोवेव में ही गर्म किया है, आप चाहे तो वैक्स हीटर में भी गर्म कर सकते हैं। अब आपके बालों का डायरेक्शन जहाँ है वहाँ पे आप वैक्स लगाएं और उसके बाद आप वैक्स स्ट्रिप से अच्छे से प्रेस करें बालों की डायरेक्शन की और फिर इसे अपोजिट साइड पुल कर दें और उसके बाद आइस लगा सकते हैं। ये है हेयर रिमूवल ट्रिमर जो कि काफ़ी सस्ते होते हैं, पैनासोनिक का आता है, फिलिप्स का आता है। ये भी हमारे facial hair को रिमूव करने के लिए बहुत ही अच्छा होता है, painless method होता है और किसी तरीके का पेन नहीं होता और काफ़ी affordable method होता है ये हेयर को रिमूव करने का, स्पेशली facial hair. हमारा नेक्स्ट मेथड है उपटन मेथड। हमें लेना है एक चम्मच लिकोराइस पाउडर यानी कि मुलैठी पाउडर, एक चुटकी हल्दी, कस्तूरी हल्दी और थोड़ा सा कच्चा दूध। आप चाहे तो रोज़ वाटर भी यूज़ कर सकते हैं। हमको ये उपटन बहुत ही गाढ़ा बनाना है, पतला नहीं बनाना है। इसकी कंसिस्टेंसी थिक होनी चाहिए। फिर आपको जहाँ भी लगाना है आपको इसको अच्छे से लगाना है और इसको जब तक ये बिल्कुल सूख ना जाए, आपको अपनी स्किन टाइट ना लगे, तब आप इसे तब तक रखें। आप देख सकते हैं मैंने फेस पे लगाया है। ये हमारे हेयर्स को रिमूव करने के साथ साथ स्किन को वाइटन एंड ब्राइटन भी करता है मुलैठी पाउडर। आप इसे रोज़ लगाएंगे तो आपके बालों को हटाने के साथ साथ ये आपकी स्किन को भी ब्राइटन एंड लाइटन करेगा। फिर आपको सूख जाने के बाद ये बहुत ही अच्छे से रब करना है। रबिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि इससे आपके बाल जो हैं वो अच्छे से टूटेंगे, क्योंकि सूखने के बाद ये बाल जो हैं फेस पैक पे चिपक जाते हैं और रबिंग से अच्छे से छूट जाते हैं। फ्रेंड, जिनके बाल बहुत ही ज़्यादा पतले हैं ये उपटन उनके लिए है। तो हमने यहाँ पे एक चम्मच बेसन लिया है, एक चम्मच हमने आटा लिया है और इसमें हम डालेंगे जस्ट अ पिंच कस्तूरी हल्दी और मैंने यहाँ पे कच्चा दूध लिया है। इसकी कंसिस्टेंसी बहुत ही ज़्यादा थिक होनी चाहिए, गाढ़ी नहीं होनी चाहिए। आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी ही होनी चाहिए। उसके बाद यहाँ पे जिनके बाल बहुत ही ज़्यादा हल्के हैं, जैसे मेरे फेस पे जो अपर लिप्स हैं वो ज़्यादा हल्के बाल आते हैं, तो ये उन्हीं के लिए है। अगर आपके बालों की जो पतला बाल आता है तो उनके लिए है। इसको भी हम अच्छे से सूखने देंगे और फिर अच्छे से रब करेंगे। ये आपको मेथड रेगुलर करना है। रेगुलर करने के बाद आप देखेंगे कि आपके बालों की ग्रोथ धीरे-धीरे कम हो रही है, तो आपको इसको रेगुलर लगाना है। साथ ही साथ ये उपटन स्किन को ब्राइटन एंड लाइटन भी करता है।
सो फ्रेंड, I hope मेरी आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। hair removal hacks से कुछ hacks है जिससे कि आप अपने बॉडी, facial hair और अपने प्राइवेट हेयर, बिकनी एरिया के हेयर को रिमूव कर सकते हैं। तो फ्रेंड, पहला मेथड था hair removal cream. Hair removal cream आप अपने skin type के अकॉर्डिंगली, अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है, ऑयली है, ड्राई स्किन है, तो अपनी skin type के अकॉर्डिंग ही hair removal cream लें। और साथ ही साथ आप पहले यूज़ करने से पहले थोड़ा सा patch test कर लें। अगर आपको थोड़ी सी जलन होती है, इचिंग होती है, तो इसे रिमूव कर दें। अगर आप बिगनर है तो हॉट वैक्स ना ही यूज़ करें, क्योंकि अगर आप गरम गरम अपने हैंड्स पे या अपने आप को जला लेंगे तो वो बात सही नहीं है। तो आप पहले हल्का सा अपने हैंड्स पे देखें कि आपको ज़्यादा गर्म लगता है तो आप थोड़ा सा वेट करें उसे ठंडा होने के लिए। जब ये थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा आप इसको सह सकते हैं, तो आप इसको पतला पतला अपने हेयर के डायरेक्शन पे लगाएं और अपोजिट साइड इसे पुल कर दें वैक्स। फ्रेंड, अब बात आती है परमानेंट hair removal method, जिसमें से कि एक मेथड है लेज़र ट्रीटमेंट। पर लेज़र ट्रीटमेंट काफ़ी एक्सपेंसिव होता है, बहुत सारे लोग इसे अफोर्ड कर पाते हैं, बहुत सारे लोग अफोर्ड अफोर्ड नहीं कर पाते। इसमें भी कुछ कुछ सेशन होते हैं, एक बारी में बाल नहीं रिमूव होते। और कभी-कभी बहुत सारे लोगों में देखा गया है कि hair permanently रिमूव नहीं होते, बालों बाल की जो है ग्रोथ कम होती है बट बाल परमानेंट रिमूव नहीं होते। तो ये पर्सन टू पर्सन वेरी कर सकता है। पर और जो मेथड जो मैंने आपको बताया है उपटन्स, जो मैं आपको पहला उपटन बताया था मुलेठी वाला, उसके लिए आपको क्या करना है, आपके स्किन पे किसी तरीके का बाल नहीं होना चाहिए, आप कोई भी hair removal method यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आप ये उपटन रेगुलर लगाएं, क्योंकि ये बाल के अंदर तक, स्किन के अंदर तक पेनिट्रेट होगा और बालों की जड़ों को कमज़ोर करेगा। जब बालों की जड़ें कमज़ोर होंगी तो हेयर ग्रोथ अपने आप ही धीरे-धीरे कम होने लगेगा। तो उसके लिए पहले आपको अपने कोई भी hair removal method use करने के बाद इसे यूज़ करें। इसको आपको जो फेस पैक है ये एकदम थिक होना चाहिए, गाढ़ा होना चाहिए और अपने हेयर की डायरेक्शन में लगाएं। जब ये बहुत अच्छे से सूख जाए, इसको आपको कम्प्लीटली ड्राई होने देना है। फिर अपोजिट साइड इसे आप अच्छे से पुल करें। उससे क्या होगा, जो बाल होंगे हमारे फेस पैक पे अच्छे से चिपक जाएंगे। जब हम उसे अपोजिट साइड पुल करेंगे, रब करेंगे, तो हमारे बालों की जड़ें हैं जो टूटने लगेगी। जब बालों की जड़ें टूटने लगेंगी जड़ से, धीरे-धीरे बालों की ग्रोथ धीरे-धीरे कम होगी। फ्रेंड, उपटन को आपको रेगुलर वन मंथ तक लगाना है। आप देखेंगे कि आपके facial hair ग्रोथ कम हो रहे हैं, कि स्पेशली आपके facial hair को रिमूव करने के लिए है। और जब हम इसे रब करते हैं तो हमारे बालों की जो जड़ें हैं टूटती है, बाल टूटता है रब करने से, जिससे कि बालों की ग्रोथ धीरे-धीरे कम होती है, क्योंकि बालों की जड़ें कमज़ोर होने लगती है और हेयर ग्रोथ भी धीरे-धीरे कम होने लगती है। और जो मैंने आपको सेकंड उपटन बताया था, हल्दी आटा, आटे वाला, और जो हल्दी वो मैंने बेसन डाला था, तो उसमें आपको क्या करना है, वो भी सेम मेथड है। वो उनके लिए है जिनका बहुत सॉफ्ट बाल आता है, बेबी सॉफ्ट बाल। अगर आपके वैसे ये जो उपटन है बच्चों के बालों को जो है रिमूव करने के लिए होता है, बट मेरे जो अपर लिप्स पे बहुत कम बाल आते हैं, छोटा छोटा बाल आता है और बहुत सॉफ्ट बाल आता है। अगर आपका सॉफ्ट बाल आता है तो आपको वही सेम अपने हेयर के डायरेक्शन में इसे मोटा मोटा लगाना है।
और अच्छे से इसे सूखने देना है। जब ये सूख जाए तो अपोजिट साइड इसे रब करना है। इससे क्या होगा, जब हम फेस पैक लगाते हैं अप, अपने हेयर के डायरेक्शन में तो बाल अच्छे से चिपक जाते हैं। जब हम इसे अपोजिट साइड साइड रब करते हैं तो बालों की जड़ें धीरे धीरे टूटने लगती हैं, बाल टूटते हैं रब करने से। धीरे धीरे बालों की जड़ें कमज़ोर होती है और बाल जो है आने बंद हो जाते हैं। इसे भी आपको रेगुलर लगाना है वन मंथ तक। ये आपके facial hair को तो रिमूव करेगा, पर साथ ही साथ आपकी स्किन को वाइटन एंड ब्राइटन भी करेगा, तो आप इसे लगा सकते हैं। तो फ्रेंड आई होप मेरी आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी hair removal hacks. तो इसे ज़रूर लाइक कीजिए क्योंकि इस वीडियो बनाने में मेरे को बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगी है। So share with your friend family, और अगर वीडियो पसंद आई है तो एक लाइक तो कर ही देना। तो मैं आपसे मिलती हूँ किसी नई होम रेमेडी, नई डी आई वाई। हाँ, and don't forget to subscribe my channel and press the bell icon अगर आप मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं। सो मैं आपसे मिलती हूँ किसी नई होम रेमेडी, नई डी आई वाई या नए किसी स्किन केयर के साथ। Till then bye bye and stay healthy, stay beautiful. Bye bye.